नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि महासेफ टैबलेट का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है महासेफ टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और महासेफ टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि महासेफ टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए महासेफ टाबलेट एक सेफलोस्पोरिंस ड्रग क्लास की एक एंटिबायोटिक दवा है जिसका उपयोग शरीर में बैक्टिरियल इंफेक्शन होने पर किया जाता है जैसे फेफरों में बैक्टिरियल इंफेक्शन होने पर निमोनिया होने पर खासी होने पर पेट में इंफेक्शन होने पर दातों या मसूडों में इंफेक्शन होने पर जोडों या हड्डियों में इंफेक्शन होने पर और कान नाग गले या तवचा पर इंफेक्शन होने डॉक्टर महासेफ टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। शरीर में infection होने पर बुखार हो सकता है। इसलिए बुखार होने पर भी डॉक्टर महासेफ टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। इसके अलावा भी बहुत सी ऐसी conditions हैं जिनमें आपका डॉक्टर आपको महासेफ टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। महासेफ एक brand name है, महासेफ टाबलेट के अंदर salt composition से fixim होता है, महासेफ टाबलेट 50 mg, 100 mg वद 200 mg की strength में available है, side effects की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में महासेफ टाबलेट की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं, लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में महासेफ effects हो सकते हैं, जैसे उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना, बधजमी, वचा पर रैशेस, पेट में दर्ब और दस्त हो सकते हैं, अब हम discuss करेंगे कि महासेफ टाबलेट को कैसे लेना recommended होता है, महासेफ टाबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है, और खाना खाने क के बाद भी लिया जा सकता है, बारा वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर महासेफ 200 mg टाबलेट को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं, और बारा वर्ष से कम उम्र के बच्चों को डॉक्तर डोज को शरीर के वजन के हिसाब से 8 mg पर किलोग के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको महासेफ टाबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए, महासेफ टाबलेट एक डिस्परसिबल टाबलेट है, जो पानी में डालने के बाद अपने आप घुल जाती है, इ जब हम डिस्कस करेंगे कि महासेफ टाबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, महासेफ टाबलेट वाइरिल इंफेक्शन होने पर जैसे जुखाम या फ्लू होने पर काम नहीं करती है, इसलिए एंटिबायोटिक दवाओं को तभी लेना चाहिए, एंटिबायोटिक रेजिस्टेंस हो सकता है, और एंटिबायोटिक रेजिस्टेंस होने पर वो एंटिबायोटिक दवा आपके शरीर में काम नहीं करेगी, और ऐसी स्थिती में इंफेक्शन को ठीक करने के लिए आपके डॉक्तर को दूसरी एंटिबायोटिक दवा देनी पढ़ सकती है अगर किसी व्यक्ति को लिवर या किड्नी की कोई समस्या है तो ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्तर को बताना चाहिए क्योंकि लिवर और किड्नी की बिमारी से पीडित व्यक्तियों में महासेफ टैबलेट की डोज घटानी पढ़ सकती है वैसे महास प्रेगनेंट महिलाओं और गर्ब में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुंचाती है। और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी महासेफ टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित है। इसलिए जरुरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को महासेफ टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और अगर आपका महासेफ टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।